Hello everyone, welcome to WsCube Tech, myself Deep और हम लोग पढ़ रहे हैं Python प्रोग्राम। तो फ्रेंड्स, आज के इस टॉपिक के अंदर हम लोग बात करेंगे Python के अंदर जो लिस्ट है उसके कुछ ऑपरेशन या मेथड की। प्रीवियस वीडियो में हमने देखा था कि what is Python list, then हमने पढ़ा था कि Python लिस्ट की क्या प्रॉपर्टीज़ होती हैं और उसके जो बेसिक ऑपरेशंस है वो क्या-क्या होते हैं। साथ ही साथ हमने ये भी देखा था कि Python के अंदर इंडेक्सिंग और स्लाइसिंग किस तरह से की जाती है। नाउ इस वीडियो में हम लोग स्पेशली बात करेंगे कुछ स्पेशल मेथड्स हैं जो कि सिर्फ Python की लिस्ट के साथ वर्क करते हैं। ये मेथड किस तरह से काम करते हैं, इनके क्या-क्या पर्पसेस हैं और आप इनको कैसे यूज़ कर सकते हैं, यही इस वीडियो हम लोग जानेंगे। तो शुरुआत करते हैं हमारी इस वीडियो की Python के मेथड के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने कुछ Python के मेथड की लिस्ट दी है, तो आप इनमें से एक एक मेथड जो है हम लोग वन बाय वन पढ़ेंगे और उनके ऊपर डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला जो मेथड है दोस्तों उसका नाम है अपेंड। अपेंड मेथड जनरली हमारे पास में जो कोई भी लिस्ट बनी हुई है उसमें सिंगल एलिमेंट को ऐड करने के लिए काम आता है, वो भी एट द एंड. ठीक है, तो चले कैसे अपेंड करते हैं इसको यूज़ करते हुए। इससे पहले मैं आपको कुछ समझाना चाहूँगा फ्रेंड्स कि जब भी हम लोग कोई भी एलिमेंट इंसर्ट करते हैं या फिर उसको ऐड करते हैं ना, तो यहाँ पर ऐड करने के एक्चुअली में दो तरीके हैं। Adding an element into into list. List में, लिस्ट के अंदर आपको कोई भी एक एलिमेंट अगर ऐड करना है तो उसके दो तरीके हैं हमारे पास में। पहला तरीका है using method. Using method, method को यूज़ कर सकते हैं like append method. Append method को यूज़ करते हुए हम लोग एलिमेंट को ऐड कर सकते हैं। और दूसरा हम लोग इंडेक्सिंग और स्लाइसिंग को यूज़ करते हुए भी एलिमेंट को ऐड कर सकते हैं। अब मैं आपको दोनों तरीके से ही समझाऊंगा ताकि आप कंफर्टेबल हो जाए कि अपेंड मेथड कब काम में लेना है और इंडेक्सिंग और स्लाइसिंग के थ्रू अगर आपको ऐड करना है तो आपको किस वे से ऐड करना है। तो देखते हैं कि सिंगल एलिमेंट को ऐड कैसे करते हैं। याद रखिएगा हम लोग केवल सिंगल एलिमेंट को ही ऐड करेंगे, सिंगल एलिमेंट। अब ये जो सिंगल एलिमेंट हम लोग ऐड करने वाले हैं, जो हमारी लिस्ट के अंदर ऐड होगा सिंगल एलिमेंट, वो एलिमेंट आपका कोई भी एक सिंगल आइटम हो सकता है, इंटीजर हो सकता है, फ्लोट हो सकता है, स्ट्रिंग हो सकता है, इवन आप टप्पल को एज अ सिंगल एलिमेंट या सेट को एज अ सिंगल एलिमेंट या इवन लिस्ट को भी आप as a single element add कर सकते हैं। तो सिंगल एलिमेंट कुछ भी हो सकता है इनमें से, बस आपको याद होना चाहिए वो as a single element add हुआ। चलिए प्रोग्राम बना के देखते हैं कि इसमें क्या हम लोग सीखते हैं। तो चलते हैं हम लोग सीधा अपने प्रोग्राम की तरफ। यहाँ मेरा प्रोग्राम है और यहाँ पर मैं इसका आउटपुट खोल देता हूँ। चलिए इसको हम लोग रिमूव करते हैं। पहले तो हम लोग एक लिस्ट बना लेते हैं जिसमें कुछ आइटम हम लोग मेंशन कर देते हैं। सपोज मैंने किया 11, 12 और 13। Now we want to add another item 14 into the list. हमें 14 ऐड करना है लिस्ट में। ओके, इसके लिए मैं यूज करूंगा हमारा अपेंड मेथड। तो अपेंड मेथड क्या करते हैं, तो अपेंड मेथड जब भी आप अप्लाई करेंगे लिस्ट के साथ में तो ये रिटर्न कुछ नहीं करता दोस्तों, याद रखिएगा। यहाँ पर स्ट्रिंग में तो क्या होता है, मोस्टली फंक्शन आपको वापस एक नई स्ट्रिंग बनाकर रिड्यूस रिटर्न करते हैं, जिसको हम लोग किसी और रेफरेंस के अंदर कैप्चर करते हैं। लेकिन आप यहाँ पर वो गलती मत कीजिएगा क्योंकि लिस्ट कुछ भी रिटर्न नहीं करता। चलिए एक बार मैं बता देता हूँ जो मोस्टली गलतियाँ हम लोग करते हैं वो गलती क्या होती है। जैसे हमने लिखा अपेंड्स, ठीक है, तो हमने ये जो मेथड है अपेंड, इसकी हम लोग बात कर रहे हैं और हम लोग जब इसको लिखेंगे, ठीक है, यहाँ पर मैं इसको लिखता हूँ अपेंड और मैं यहाँ पर ऐड करना चाहूँगा फोर्टीन, और फिर बाद में हम लोग क्या करते हैं, प्रिंट करते हैं आर. तो दोस्तों यहाँ पर ये काम नहीं करेगा क्योंकि ये मेथड कुछ भी रिटर्न नहीं करता। अगर कुछ भी रिटर्न नहीं करेगा तो आर में नल आ जाएगा और जब हम लोग आर को प्रिंट करेंगे तो हमें नल दिखाई देगा, ठीक है, मतलब एन ओ नल दिखाई दे रहा है। इसका मतलब है कि आपको यहाँ पर कुछ भी रिटर्न नहीं मिलता है। इस केस में आपको केवल मेथड को अप्लाई करना है और फिर आपका जो भी चेंजेस होंगे वो उसी एल में होंगे, उसी लिस्ट में होंगे, है ना। तो ये बड़ा एडवांटेज मिल मिल जाता है क्योंकि ये म्यूटेबल होता है। स्ट्रिंग के केस में ऐसा क्यों होता है कि उसको हर बार एक नई स्ट्रिंग बनाकर दिया जाता है, क्योंकि स्ट्रिंग में कोई भी चेंजेस अलाउ नहीं होते। स्ट्रिंग जो होती है वो होती है इम्यूटेबल। तो इम्यूटेबल का मतलब ये हुआ कि उसमें चेंजेस अलाउ नहीं है। तो लेकिन लिस्ट जो है वो म्यूटेबल है, इसका मतलब आपको जो भी चेंजेस है वो आपके एल में ही हो रहे हैं, तो आपको यहाँ पर कैप्चर करने की जरूरत नहीं है किसी और रेफरेंस में, तो आप एल के साथ ही करेंगे। तो यहाँ पर हम लोग ऐड करेंगे तो हमारे पास में आप देख रहे हैं कि 14 एलिमेंट ऐड हो गया और ये ऐड कहाँ होगा, ये एट द एंड में ऐड होगा। इसको याद रखिएगा कि ये सिंगल एलिमेंट को ऐड करता है at the end append. Now अब आपका ये जो सिंगल एलिमेंट है दोस्तों वो आप टप्पल की फॉर्म में भी दे सकते हैं, जैसे कि मैंने दिया टू कॉमा थ्री। अब ये टू कॉमा थ्री दो एलिमेंट नहीं है, ये single element two comma three का जो टप्पल है वो सिंगल एलिमेंट के जैसे ऐड हो रहा है। आप चाहे तो यहाँ पर सेट भी ऐड कर सकते हैं। सेट के लिए आपको राउंड या कर्ली ब्रेसेस का यूज करना पड़ता है हम लोगों को, तो ये हमारा as a set single element add हो गया है। आप चाहे तो यहाँ पर लिस्ट दोबारा लिस्ट ऐड कर सकते हैं, लेकिन एज ए वो सिंगल एलिमेंट मतलब नेस्टेड लिस्ट बन जाएगी हमारे पास में। ये देखिए आप, तो अपेंड के थ्रू आप कोई भी एलिमेंट जब ऐड करते हैं तो वो as a single element add होता है, वो भी एट द एंड में। ओके, तो ये अपेंड के बारे में आपको दो जानकारी जो है वो समझ में आनी चाहिए और याद भी रहनी चाहिए। चलिए ये तो हमने ऐड कर लिया पूरा पूरा अपेंड के थ्रू। अब देखते हैं कि इंडेक्सिंग के थ्रू किस तरह से ऐड किया जाता है। ओके, तो इंडेक्सिंग के थ्रू ऐड करना है तो दोस्तों हम लोग जानते हैं कि हमारे पास में ये जो आ, लिस्ट गिवन है जिसमें तीन एलिमेंट है, जिसमें पहले का इंडेक्स जीरो है, इसका इंडेक्स वन है और इसका इंडेक्स टू है। ओके, तो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर ले लेंगे एल थ्री। हालांकि हमारे पास एल थ्री नाम का कोई भी इंडेक्स नहीं है, लेकिन हमने अगर ऐड करना चाहें तो इस तरह से भी ऐड कर सकते हैं कि भाई हमने एल थ्री लिखकर फोर्टीन लिख दिया, तो ये क्या करेगा, ये हमारे लिस्ट को एक्सपांड कर देगा और एक एरर दे रहा है कि भैया ये आउट ऑफ इंडेक्स आ गया। तो इसको किस तरह से करें, तो आप यहाँ पर इंडेक्स की जगह यहाँ पर काम में ले सकते हैं, आप कह सकते हैं कि यहाँ पर स्लाइसिंग काम में लेंगे। ओके, तो स्लाइसिंग के लिए क्या काम में लेंगे, हम लोग यहाँ पर लगा देते हैं कॉलन।
कॉलन लगा देते हैं और इसके केस में हम लोग देखते हैं कि अभी भी क्या आ रही है, एक एरर आ रही है। एरर आ रही है कि can only assign an iterable, मतलब आप केवल इटरेबल ऑब्जेक्ट यहाँ पर दे सकते हैं। कैसे दे सकते हैं, यहाँ पर हम लोग यहाँ पर देते हैं फोर्टीन कॉमा फिफ्टीन। इस तरह से अगर हम लोग काम करेंगे तो आपके पास में ये 14 और 15 दोनों एलिमेंट ऐड हो जाएंगे, ठीक है। और अगर हम लोग इंडेक्स की बात करें यहाँ पर दोस्तों, तो इंडेक्स जो है हमारे पास में, अगर जैसे मैं टू लेता हूँ, टू के अंदर ये करता हूँ तो ये क्या कर देगा, इंसर्ट करने के बजाय क्या कर देगा, रिप्लेस कर देगा हमारे सेकंड एलिमेंट थर्टीन को। तो ये देखिएगा, ऐसा करेंगे तो हमारे पास में ये थर्टीन को हटाकर फोर्टीन कर देगा। तो जब भी आप ऐड करना चाहेंगे इंडेक्स के थ्रू, तो याद रखिएगा कि इंडेक्स यहाँ आपके बाउंड होते हैं, इंडेक्स आपके मैक्सिमम नहीं होने चाहिए। तो अगर आप सोच रहे हैं कि सर मैं एक एक्स्ट्रा इंडेक्स ले लूँ फिर हम फोर्टीन डाल दें, तो ये आपको आउट ऑफ इंडेक्स की इशू दे देगा। तो list assignment index out of range, range के ये बाहर जा रहा है। तो क्या इस प्रॉब्लम का कोई सॉल्यूशन है या नहीं है दोस्तों? इसका भी सॉल्यूशन है जो कि हम लोग अभी करने वाले हैं। ओके, तो हम लोग बात करेंगे कि यहाँ पर किस तरह से किया जाए। तो जब भी दोस्तों आपको कोई भी अपेंड की जगह कुछ इंडेक्सिंग के थ्रू ऐड करना एलिमेंट, तो किस तरह से करेंगे, तो इसका एक स्पेशल तरीका होता है, इसको ध्यान में रखिएगा, ठीक है। ये थोड़ी सी ट्रिक है, काफ़ी लोग इसके बारे में नहीं जानते, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो पहली चीज़ है कि आप यहाँ पर इंडेक्स की जगह स्लाइसिंग काम में लेंगे। फर्स्ट चीज़ याद रखें, इंडेक्स यहाँ पर काम में नहीं लेंगे। अगर इंडेक्स काम में लेंगे तो आपका क्या हो जाएगा, रिप्लेस हो जाएगा, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया था रिप्लेस कैसे है, जैसे सेकंड एलिमेंट जो है वो हमने 14 से रिप्लेस कर दिया, ओके। तो ये तो हो गया रिप्लेसमेंट, लेकिन हमें तो ऐड करना है ना आइटम, तो आइटम ऐसे ऐड होता नहीं, तो आइटम को ऐड करने के लिए दोस्तों हमें यहाँ पर स्लाइसिंग यूज करनी पड़ेगी, फर्स्ट चीज़ तो ये। दूसरा, अब मैं चाहता हूँ कि ये 14 ऐड हो जाए, तो सबसे पहले जब स्लाइसिंग के थ्रू हम लोग कोई भी एलिमेंट को ऐड करते हैं तो वो एक इटरेबल फॉर्म में होना चाहिए, मतलब आप इसको लिस्ट की फॉर्म में यहाँ पर रखेंगे, ओके। नाउ अब यहाँ पर आपको देनी है लेंथ, जैसे लेंथ मेरी है तीन, तो यहाँ पर मैंने लिखा कि zero index, one index, two index और थर्ड इंडेक्स पर आपके पास में ये जो एलिमेंट की आप लिस्ट दे रहे हैं वो आपकी ऐड हो जाएगी। तो इस तरह से आप अपने पास में एक एलिमेंट ऐड कर सकते हैं, ओके। तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा, ये बिल्कुल किसके इक्विवेलेंट है, ये हमारे इक्विवेलेंट है इसके। तो मैं आगे यहाँ पर कमेंट लिख कर ये बता देता हूँ कि आप इस तरह से करेंगे तो आप एल डॉट अपेंड लिख कर अगर 14 लिखेंगे तो दोनों का आंसर सेम आता है, दोनों के अंदर सेम चीज़ें वैलिड रहती है। तो आई होप आप अपेंड यूज़ कर सकते हैं और अपेंड के साथ में यहाँ पर स्लाइसिंग का कॉन्सेप्ट यूज़ करेंगे और स्लाइसिंग के याद रखेंगे, स्लाइसिंग के लिए यहाँ पर हमारे पास में क्या होना चाहिए, इटरेबल ऑब्जेक्ट होना चाहिए। चलिए अब मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, इसको एक बार इरेज कर देता हूँ, आपको आई थिंक समझ में आ गया। इसको कैप्चर जरूर कीजिएगा दोस्तों, ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत पॉपुलर रहते हैं। यहाँ पर मैं लेता हूँ एक टपल, क्या लेता हूँ फ्रेंड, एक टपल लेता हूँ और उसको मैं ऐड करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो आप देखेंगे कि यहाँ पर एक एरर दे दी है क्योंकि सिंगल टप्पल को बनाने के लिए हमें कुछ ऐसा लिखना पड़ता है। तो 14 के साथ में ब्रैकेट नहीं लगेंगे और ब्रैकेट लगाने के बाद अगर आप टपल बनाना चाहते हैं सिंगल एलिमेंट वाला तो आपको याद होगा कि हमें कॉमा लगाना पड़ता है। तो इस तरह से आप यहाँ पर सिंगल एलिमेंट को ऐड कर सकते हैं किसी भी इटरेबल ऑब्जेक्ट के थ्रू। तो यहाँ पर इटरेबल होगा, यहाँ पर हमारे पास स्लाइसिंग होगी और इसके थ्रू कर सकते हैं। नाउ अब दोस्तों मैं एक एलिमेंट को जैसे कि 14 को ऐड करना चाहता हूँ और अपेंड हमेशा एट द एंड आपके ऐड करता है, लेकिन हम लोग इस मेथड के थ्रू या इस इस प्रोसीजर के थ्रू एलिमेंट को कहीं भी ऐड कर सकते हैं। बस थोड़ा सा आपको ध्यान देना चाहिए कैसे। चलिए मैं चाहता हूं कि इसको 11 और 12 के बाद में या 11 और 12 के बीच में इंसर्ट करें। तो इसके लिए दोस्तों हमें यहाँ पर लिखना पड़ता है वन कॉमा टू। अगर आप ऐसा करेंगे तो आप जानते हो ना ये कि ये तो रहता है एक्सक्लूड, है ना, टू तो एक्सक्लूड रहेगा, इसका मतलब ये वन कॉमा वन माना जाएगा, इसका मतलब ये वन की जगह आ जाएगा। इस केस में ये रिप्लेसमेंट करेगा, क्या करेगा ये रिप्लेसमेंट करेगा, तो आपका ट्वेल्व हट जाएगा और फोर्टीन आ जाएगा। अब देखिए आंसर मैं आपको चला के दिखाता हूँ। देखिए तो आपको उसे ये इंसर्ट कैसे हुआ, अगर आपको इंसर्ट करना है तो आपको वन कॉलन वन लिखना पड़ेगा, उस केस में ये इंसर्ट करेगा। तो नाउ अब ये आपका इंसर्ट होगा और इलेवन और ट्वेल्व के बीच में फोर्टीन इंसर्ट कर देगा। तो आई होप अगर आपको स्लाइसिंग के थ्रू भी इंसर्ट करना आता है तो आप इसको कहीं भी अपने एलिमेंट को ऐड कर सकते हैं आसानी से। तो आई होप आपको at the end of the कैसे ऐड करते हैं इसमें देखो इंसर्ट बीच में आपको करना आ गया। अगर आप एंड में करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर लास्ट इंडेक्स इसकी जो लेंथ है वो लिखेंगे। अगर आपको लेंथ नहीं पता चल रही कि सर लिस्ट की लेंथ बहुत लंबी हो सकती है तो आप यहाँ पर एल ई एन लेंथ और अंदर एल लिख दीजिए। तो अल्टीमेटली होगा क्या, यहाँ पर वो तीन ही रखेगा क्योंकि इस हमारी लिस्ट की लेंथ थ्री है, तभी भी आप एट द एंड ऑफ कर पाएंगे। तो बीच में इंसर्ट करना आपको आ गया, आपको एंड में इंसर्ट करना आ गया। चलिए अब बात करते हैं कि स्टार्टिंग में इसको इंसर्ट करना है तो कैसे इंसर्ट करें। तो स्टार्टिंग में इंसर्ट करना है तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर लिखेंगे जीरो कॉमा जीरो। इससे अच्छा है कि हम लोग पहले वाले को छोड़ दें और बाद में केवल जीरो लिखें। अगर हम लोग इस वे से करते हैं तो हमारा जो फोर्टीन है वो सबसे पहले इंसर्ट होगा। तो ये तीन तरीके हैं, तो मैं आपको तीनों ही तरीके वापस बता देता हूँ। ठीक है, जैसे कि मैंने यहाँ पर आ, कोई भी एलिमेंट है इसको मैं यहाँ पर कमेंट के साथ मैं आपको बताऊंगा, add an element in last. ठीक है, तो उस केस में आप कैसे करेंगे, एल और उसके बाद में आप ये लगा देंगे और यहाँ पर आपको लेंथ देनी पड़ेगी। तो लेंथ आप लोग चाहें तो लेंथ फंक्शन से निकाल सकते हैं या मैनुअली आप इसको काउंट कर सकते हैं। ठीक है, और यहाँ पर आप अपना एलिमेंट ये लिखेंगे एक इटरेबल की फॉर्म में है। ठीक है, तो मैंने लिखा फोर्टीन, तो इसने फोर्टीन ऐड कर देगा एट द एंड. आप देखेंगे एट द एंड इसने फोर्टीन ऐड कर दिया। नाउ अब मैं चाहता हूं कि मैं इन बिटवीन कहीं ऐड करूं, तो मुझे रिप्लेस नहीं करना, मुझे इन बिटवीन ऐड करना है। ठीक है, तो add an element in between list या in inside a list, inside लिख दूं, इनसाइड अ लिस्ट, लिस्ट के बीच में कहीं इंसर्ट करना है मुझे। उस केस में हम लोग लिखते हैं एल और यहाँ पर लिखेंगे जैसे कि मुझे 12 और 13 के बीच चाहिए, 12 और 13 के बीच चाहिए, तो मैं यहाँ पर लिखूंगा टू कॉमा टू, नहीं सॉरी टू कॉलन टू लिखूंगा। और यहाँ पर मैं ऐड करना चाहूँगा एक नया एलिमेंट, मान लीजिए 16 ऐड करना चाहूँगा, तो आप यहाँ पर देखेंगे 16 बीस में ऐड होगा और 14 ऐड में एंड हो रहा है। साथ साथ अगर आपको इनिशियल में ऐड करना है तो add an element in starting, starting में अगर ऐड करना चाहते हैं तो आपको कुछ इस तरह से देना पड़ेगा एल, और आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा, पहले वाला आप जीरो छोड़ेंगे, लास्ट में आप लिखेंगे जीरो, ताकि ये समझ जाएगा कि इसको स्टार्टिंग में आपको एक एलिमेंट ऐड करना है। तो यहाँ पर मैं एलिमेंट देता हूँ टेन। इस तरह से आपने तीन एलिमेंट ऐड किए, टेन, सिक्सटीन और फोर्टीन। टेन आपने स्टार्टिंग में ऐड किया है, फोर्टीन आपने एंड में ऐड किया है और सिक्सटीन आपने इन बिटवीन कहीं ऐड किया है। तो इस तरह से अपेंड से ही बेटर मैं ये मानता हूँ, क्योंकि अपेंड हमेशा केवल एट द एंड आपके एक एलिमेंट ऐड करता है और ये आपका क्या करता है, ये हमारे पास में कहीं भी एलिमेंट को ऐड कर देता है। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा कि किस तरह से स्लाइसिंग का यूज़ करते हुए हम लोग अपने एलिमेंट को किसी भी पोजीशन पर ऐड कर सकते हैं। तो अभी मैंने जो आपको समझाया था दोस्तों, ये वो ये था कि भी हमारे पास में अपेंड को जब यूज़ करते हैं हम लोग, तो आप अपेंड को यूज़ करते हुए सिंगल एलिमेंट को एट द एंड आप ऐड कर सकते हैं। और वहीं अगर आप स्लाइसिंग और इंडेक्सिंग का यूज़ करना जानते हैं तो आप अपने एलिमेंट को कहीं भी इजीली ऐड कर सकते हैं। अब क्वेश्चन आता है कि सर अपेंड ज़्यादा इजी रहता है अगर आपको at the end of list को कुछ ऐड करना हो, अदरवाइज आपकी स्लाइसिंग के थ्रू भी आप इजीली ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये तो हम लोग बढ़ते हैं हमारे सेकंड मेथड की तरफ। कहाँ गया सेकंड मेथड, ये रहा। सेकंड मेथड जो है हमारे पास में वो है एक्सटेंड। क्या है दोस्तों? एक्सटेंड है। तो हम लोग चलते हैं एक्सटेंड के पास में। एक्सटेंड और अपेंड में केवल एक ही फर्क है दोस्तों, एक्सटेंड आपके पास में मल्टीपल अगर आपके पास आइटम है उनको वो ऐड कर देता है, करेक्ट है। चलिए एक्सटेंड को भी थोड़ा सा सीख लेते हैं और सीधा हम लोग चलते हैं प्रोग्राम की तरफ। और यहाँ पे मैं पहले प्रोग्राम खोल देता हूँ यहाँ पर। चलिए इसको मैं बंद कर देता हूँ, काफ़ी टाइम से ये चल रहा है। चलिए अब हम वो बात करते हैं एक्सटेंड की, सेकंड मेथड की। मान लेता हूँ मेरे पास में एक लिस्ट गिवन है कुछ इस तरह से। नाउ अब इसके अंदर हम लोग एक्सटेंड करते हैं। अगेन जब एक्सटेंड हम लोग करते हैं तो हमारे पास में आ, यहाँ पर एक्सटेंड मेथड किसी भी तरह का रिटर्न नहीं करता, जैसे कि अपेंड मेथड रिटर्न नहीं करता तो ये भी रिटर्न नहीं करता, क्योंकि ये एल के अंदर ही चेंजेस कर रहा है, तो आपको वापस रिटर्न कुछ नहीं मिलेगा, तो उसको आप किसी और रेफरेंस में कैप्चर ना करें। चलिए अब एक्सटेंड की खास बात यह है कि आप इसके अंदर कोई भी इटरेबल ऑब्जेक्ट दे सकते हैं और वो उसको ऐड कर देगा। तो चलिए यहाँ पर मैं इटरेबल ऑब्जेक्ट देना चाहूँगा कि भाई मैंने दे दिया फोर्टीन कॉमा फिफ्टीन कॉमा सिक्सटीन।
तो जैसे आप करेंगे तो आपकी जो लिस्ट होगी उसके behind the at the end ये आपके सारे एलिमेंट ऐड कर देगा। अब एक्सटेंड जो है दोस्तों, यही काम हमने कॉन्केटिनेशन से भी किया था। कैसे किया था, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ ये काम हम कैसे भी कर सकते हैं। तो इसको तो हम लोग कर देते हैं कमेंट, ठीक है। अब सेम इक्विवेलेंट काम जो है हम लोग ऐसे भी कर सकते हैं कि भाई हमारे पास जो एल है, एल प्लस एक नई लिस्ट दे देते हैं हम लोग और इसके अंदर दे देते हैं 14, 15, 16, और इससे एक नई लिस्ट बन के आएगी जिसको हम लोग एल में कैप्चर दोबारा करेंगे और एल को प्रिंट करेंगे। इस तरह से भी आप अपने आ, लिस्ट को एक्सटेंड कर सकते हैं और बढ़ा सकते हैं। आप कहेंगे सर दोनों जब सेम इफेक्ट दे रहे हैं, दोनों का आंसर जब सेम आ रहे हैं, तो मैं दोनों में डिफरेंस क्या है? दोस्तों डिफरेंस ये है कि ये जो प्लस वाला कॉन्केटिनेशन मेथड जो है वो केवल और केवल तभी वैलिड है जब आपके पास में एक लिस्ट को दूसरी लिस्ट से एक्सटेंड करना हो या बढ़ाना हो, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर लेता हूँ एक टप्पल ले लेता हूँ, तब मेरा ये ये जो कॉन्केटिनेशन वाला ऑपरेशन है वो फेल हो जाएगा। देखिए आपको एरर आ गई ना। तो अगर आपके पास में एक टपल एक लिस्ट है या फिर एक लिस्ट को आप टपल के साथ में एक्सटेंड करना चाहते हैं तो आपको ये एक्सटेंड मेथड ही काम में लेना पड़ेगा। मैं यहाँ पर देखिए यहाँ पर टपल बनाकर आपको दिखाता हूँ, ये बन गया टपल और यहाँ पर आप देख पाएंगे कि आप किस तरह से टपल को भी एक्सटेंड कर सकते हैं। अगेन ये हमारे पास में जो मेथड है इसके थ्रू हम लोग सिर्फ और सिर्फ एट the end he add कर सकते हैं और ये मल्टीपल आइटम ऐड कर रहा है, ठीक है। तो आप देखेंगे कि यहाँ पर 14, 15, 16 as a single item add नहीं हुआ है, यहाँ पर वो इंडिविजुअल आइटम ऐड किए हैं। तो दोस्तों यही काम हम लोग किससे कर सकते हैं, स्लाइसिंग से भी कर सकते हैं। ओके, करके दिखाते हैं यही काम आपको स्लाइसिंग से। सेम मैं चाहूँगा कि आपको स्लाइसिंग से करके दिखाऊं। तो सबसे पहले मैंने लिखा एल और इसको हम स्लाइसिंग करते हैं और पहले तो इनिशियल में ऐड करते हैं। इनिशियल में ऐड करने के लिए हमें कॉलन के साथ में जीरो लिखना पड़ता है और यहाँ पर हम लोग चाहें तो एक सिंगल एलिमेंट भी ऐड कर सकते हैं और मल्टीपल एलिमेंट भी ऐड कर सकते हैं, जैसे कि one comma two comma three ये करेंगे तो ये हमारा इनिशियल में ऐड हो जाएगा। अब चाहें तो आप इसको इन बिटवीन भी ऐड कर सकते हैं। इन बिटवीन ऐड करना है, जैसे मान लीजिए मुझे ट्वेल्व और थर्टीन के बीच में ऐड करना है तो मैं यहाँ लिखूंगा टू कॉलन टू और यहाँ पर मैं लिखूंगा नया एलिमेंट सिक्स सेवन एट। तो ये आपके एलिमेंट इन बिटवीन भी ऐड कर देगा। ये देखिएगा इन बिटवीन भी हमारे एलिमेंट ऐड हो रहे हैं, एज ए एक्सटेंड जैसे ही बिल्कुल काम कर रहा है ये। और हम चाहें तो एट द एंड भी लिख सकते हैं। उसके लिए आपको यहाँ पर लेंथ पता होनी चाहिए। लेंथ अगर आपको नहीं पता तो आप एल ई एन से ही फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर आप कोई भी टप्पल दे दीजिएगा या कोई भी आ, मैंने यहाँ पर टप्पल के थ्रू करना चाहूँगा, जैसे कि मैंने टप्पल दिया है सपोज कीजिए four comma five comma six.
तो ये देखेंगे आप किस तरह से हम लोग स्लाइसिंग को यूज़ करते हुए भी अपने एक्सटेंड वाले सारे काम कर सकते हैं आसानी से। तो आप जिससे कंफर्टेबल है, जनरली हम लोग मेथड ही अप्लाई करते हैं, मेथड ज़्यादा आपके लिए कंफर्टेबल रहता है क्योंकि लिस्ट में मोस्टली जब हम लोग ऐड करते हैं कोई नया टप्पल या नया लिस्ट या फिर नई कोई भी इटरेबल ऑब्जेक्ट, तो उसको हम लोग एंड में ही ऐड करना चाहेंगे। अगर आपको इन बिटवीन ऐड करना है तो आप लोग स्लाइसिंग का कॉन्सेप्ट काम में ज़रूर ले सकते हैं। तो आई होप आपको मैं अपेंड और एक्सटेंड आपको दोनों ही अच्छे से समझा चुका हूँ और स्लाइसिंग के थ्रू भी मैंने आपको बता दिया कि दोनों स्लाइसिंग के थ्रू भी किस तरह से ऑपरेशन परफॉर्म किए जा सकते हैं। चले अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट ऑपरेशन की तरफ जिसका नाम है इंसर्ट। इंसर्ट जो मेथड है ये आपके किसी भी एलिमेंट को डिजायर पोजीशन पर ऐड करने के काम आता है। ठीक है, तो चलिए कैसे करते हैं ये काम। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर जाते हैं और यहाँ पर इसको मैं बंद कर देता हूँ, काफ़ी टाइम से चल रहा है ये। मान लेते हैं कि आपके पास कोई भी एक एलिमेंट है जिसको आप अपनी पोजीशन के थ्रू ऐड करना चाहते हैं, जैसे कि हमने अभी स्लाइसिंग में किया था। ठीक है, तो आप यहाँ पर इंसर्ट मेथड का भी यूज़ कर सकते हैं। इंसर्ट में केवल एक ही आई होता है, इंसर्ट। अरे ये क्या हो रहा है आज, हाँ अब ठीक है। तो यहाँ पर मैं ऐड करना चाहूँगा, सपोज कीजिए मैंने ट्वेल्व ऐड किया है, तो ट्वेल्व के साथ में इसकी पोजीशन भी हमें देनी पड़ती है। पोजीशन हमने दी सपोज करो टू। फिर इसको जैसे हम लोग रन करेंगे तो आपको पता चलेगा कि भाई हमारे पास में जो आया है तो ये सेकंड पोजीशन पे ये इंसर्ट हो गया और सारे जो लिस्ट है वो क्या हो गई, एक्सपेंड हो गई है। कैसे, जैसे कि मैंने सेकंड पोजीशन बोले तो ट्वेल्व और थर्टीन के बीच है ना, ट्वेल्व के साथ में इसको ऐड करना चाह रहे हैं, तो ये जो आपका ट्वेल्व है, ओके सॉरी ट्वेल्व आपके पास ऑलरेडी था। आ, मैं कुछ और आपको लेके समझाता हूँ यहाँ पर, क्योंकि ये हमने वो ऑलरेडी दे दिया था। तो आप यहाँ पर लिखेंगे, सपोज करो मैंने यहाँ पर लिखा ट्वेंटी और यहाँ पर लिखा वन। जब हम लोग लिखते हैं ट्वेंटी कॉमा वन, इसका मतलब कि जो ट्वेंटी है ये होगा इंडेक्स और वन है वो एलिमेंट जिसको हम लोग ऐड करना चाहते हैं। तो एक्चुअली में ट्वेंटी नाम का कोई इंडेक्स यहाँ पर है नहीं, तो वो एट द एंड में आपका क्या कर देगा, वन को ऐड कर देगा। ठीक है, तो इस तरह से आप इंसर्ट को यूज करते हुए ये काम करते हैं। मान लीजिए आपको इसको इंसर्ट करना है हमारी डिजायर पोजीशन पर, जैसे कि मान लीजिए आपको इसको फर्स्ट पोजीशन पर ऐड करना है, मान लीजिए 55। हम लोग यहाँ पर लिखेंगे पोजीशन लिखेंगे फर्स्ट और देन लिखेंगे 55 एलिमेंट। तो ये फर्स्ट पोजीशन पर जो भी हमारा एलिमेंट होगा वहाँ पर 55 को इंसर्ट कर देगा और सारी लिस्ट को एक्सपांड कर देगा। ठीक है, तो इस तरह से इंसर्ट के थ्रू आप लोग कोई भी एलिमेंट को डिजायर पोजीशन पर इजीली ऐड कर सकते हैं। जनरली ये काम हम लोग इंडेक्सिंग से या स्लाइसिंग से भी कर सकते हैं, लेकिन वो थोड़ा सा हो सकता है किसी के लिए कॉम्प्लिकेटेड हो, तो वहाँ पर इंसर्ट मेथड जो है वो इजीली आपका वर्क परफॉर्म कर देगा। बट इंसर्ट ऑपरेटर हमेशा और हमेशा एक सिंगल आइटम को ही ऐड कर पाता है, याद रखिएगा। कैसे, मान लीजिए मैंने यहाँ पर एक लिस्ट दी है, सपोज कीजिएगा लिस्ट मैंने दी है 66 और 77 की, तो ये 66 और 77 को एज अ सिंगल आइटम ही इंसर्ट करेगा।
तो दोस्तों यहाँ पर इसका छोटा सा रेस्ट्रिक्शन ये भी होता है कि इंसर्ट जब हम लोग इंसर्ट मेथड के थ्रू करते हैं तब हमारे पास में सिंगल एलिमेंट ही ऐड हो पाता है, और वहीं अगर आपको दोनों एलिमेंट ऐड करने हैं, ओके, सेपरेट ऐड करने हैं, आप चाहते हो कि हमारा अलग अलग ऐड रहे, तो हम लोग यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं स्लाइसिंग। ओके, तो स्लाइसिंग का कैसे यूज़ करेंगे आई होप आपको याद होगा, मैं वापस बता देता हूँ। यहाँ आपको स्लाइसिंग देनी है, जैसे कि आपने दे दी है, आपको वन वाली पोजीशन पर करना है तो आपको यहाँ पर देना है वन कॉलन वन, और देन आपको यहाँ पर लिस्ट प्रोवाइड कर देनी है सिक्सटी सिक्स और सेवेंटी सेवन की और सेवेंटी सेवन। तो इस तरह से सिक्सटी सिक्स और सेवेंटी सेवन दो आइटम ऐड हो जाएंगे आपकी यहाँ पर लिस्ट में। आप देखेंगे आपने ये दो आइटम आपने ऐड कर दिए। लेकिन जब आप इंसर्ट को यूज़ करते हैं तो इंसर्ट केवल और केवल एज ए सिंगल आइटम ही आपके पास में ऐड कर पाएगा। तो आई होप आपको इंसर्ट भी क्लियर हुआ होगा। चलते हैं हमारे पास में और देखते हैं कि इंसर्ट हमें क्लियर है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट मेथड की, जिसका नाम है इंडेक्स। तो इंडेक्स जो मेथड है दोस्तों, ये आपको किसी भी एक एलिमेंट के बारे में बताएगा कि वो एलिमेंट किस इंडेक्स पर है। तो यहाँ पर जब आप करते हैं तो एज ए पैरामीटर आपको यहाँ पर देना पड़ता है एलिमेंट। ओके, तो मैं यहाँ पर एलिमेंट लिखूंगा तो वो बता देगा कि वो एलिमेंट किस इंडेक्स पर है, और अगर वो दो बार हुआ तो उसका वो जो फर्स्ट अकरेंस होगी उसका वो इंडेक्स देगा। क्या कहने का मतलब है, चलिए प्रोग्राम के थ्रू देख लेते हैं। इसको अगेन मैं बंद कर देता हूँ, काफ़ी कचरा हो जाता है बहुत वक्त काम करते करते हैं। तो इसमें आते हैं और हम बात करते हैं यहाँ पर एल डॉट इंडेक्स की, इंडेक्स, और मैं चेक करना चाहूँगा कि भाई ट्वेल्व का इंडेक्स कौन सा है। तो ये मुझे बता देगा, ट्वेल्व का इंडेक्स बता देगा और ये आपको रिटर्न करेगा इंडेक्स। इसको मैं कैप्चर कर लेता हूँ आई के अंदर और आई को मैं यहाँ पर प्रिंट कर देता हूँ ताकि आपको पता चले कि आपका ट्वेल्व जो है वो किस पोजीशन पर है। यहाँ पर इसको देखते हैं कि ये वन पोजीशन पे है, नो। मान लेते हैं आपके पास ट्वेल्व टू टाइम्स आ रहा है, ट्वेल्व जो है वो टू टाइम्स आपके पास अकर हो रहा है। तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि जो फर्स्ट अकरेंस है ट्वेल्थ की, वहां पर ही वो आपको बता देगा यहाँ पर। तो आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा कि इंडेक्स जो है, जो एलिमेंट की फर्स्ट अकरेंस की जो पोजीशन है उसका जो इंडेक्स है वो आपको रिटर्न कर देगा। तो ट्वेल्व का जो इंडेक्स है वो वन है, वो आपको यहाँ पर वन इंडेक्स मिल जाता है। मान के चलते हैं कि आपको सेकंड वाला ट्वेल्व की इंडेक्स चाहिए, तो आप यहाँ पर स्टार्टिंग और एंडिंग इंडेक्स का भी यूज़ कर सकते हैं। तो स्टार्टिंग के लिए जैसे मैंने कहा कि भाई मुझे ये सेकंड इंडेक्स के बाद में, ये मेरा स्टार्टिंग इंडेक्स है कि मुझे इसके बाद में ट्वेल्व को सर्च करना है और उसके बाद में इंडेक्स को फाइंड आउट करना है। तो इस तरह से आपका ये जो होगा वो सेकंड इंडेक्स जो कि थर्ड पोजीशन पर वो आपको मिल जाएगा। तो आई होप आपको क्लियर होगा कि आपने स्टार्टिंग इंडेक्स दिया है। आप चाहे तो यहाँ पर रेंज दे सकते हैं कि सर टू से लेकर आपको थ्री तक, या फिर इसको अगर मैं लिस्ट को थोड़ा सा और बढ़ा दूँ, फिफ्टीन कर देता हूँ, थर्टीन कर देता हूँ, फिर सिक्सटीन कर देता हूँ, फिर सेवनटीन कर देता हूँ, एटीन कर देता हूँ, जो भी। तो आप कहेंगे सर टू से लेकर मुझे फोर्थ तक सर्च करना है कि उसके बीच ट्वेल्व का इंडेक्स क्या है, ठीक है। तो यहाँ से आप स्टार्टिंग से लेकर एंड, तो यहाँ पर टू वाला कौन सा है कि जीरो वन टू, यहाँ से लेकर टू थ्री, तो यहाँ पर आप लोग सर्च कर रहे हैं कि आपका ट्वेल्व कहाँ पर अकर हो रहा है। अगर आप ये स्टार्टिंग और एंडिंग इंडेक्स नहीं देंगे तो उस केस में जो भी ट्वेल्व ट्वेल्व जो आपका एलिमेंट दिया है उसकी जो फर्स्ट अकरेंस होगी उसका इंडेक्स आपको मिल जाएगा दोस्तों। तो आई होप इंडेक्स मेथड भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रह जाता है हमारे कहीं क्वेश्चन में अंदर, तो इसको भी आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं काउंट की। अगेन काउंट जो होता है वो बताता है कि कोई पर्टिकुलर एलिमेंट कितने टाइम्स अकर हो रहा है हमारी लिस्ट के अंदर, वो टाइम्स बताएगा, ठीक है। तो चलते हैं इसी लिस्ट के अंदर देखते हैं कि अगर मैं लिखता हूँ काउंट काउंट ट्वेल्व, तो ये बता देगा कि ट्वेल्व जो है इस पर्टिकुलर लिस्ट में कितने टाइम्स अकर हुआ है, ठीक है। तो ये वापस आपको रिटर्न कर देगा उसका नंबर। तो ट्वेल्व जो है आई थिंक दो बार अकर हुआ है, एक तो यहाँ पर अकर हुआ है, एक यहाँ अकर हुआ है, यस नो। अब क्वेश्चन अराइज होता है कि सर क्या हो जब हम लोग एक ऐसा नंबर देते थे जो कि है नहीं हमारी लिस्ट में, उस केस में आपको यहाँ पर मिल जाएगी एरर, ठीक है। एरर मीन्स आपको काउंट मिल जाएगा क्या, जीरो, कि भैया हमारा जो एलिमेंट है वो यहाँ पर जीरो टाइम अकर हो रहा है, इसका मतलब एलिमेंट है ही नहीं, ओके। इस तरह से आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि भैया आपका जो एलिमेंट है वो कितने टाइम्स अकर हो रहा है आपकी लिस्ट के अंदर। तो आई होप आपको ये काउंट वाला मेथड भी क्लियर हो गया होगा। चले अब बात करते हैं शॉर्ट की, और शॉर्ट जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है दोस्तों। चलते हैं क्या है शॉर्ट के अंदर। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि भाई हमारे पास में एक लिस्ट गिवन है, और ये जो लिस्ट है हमारे पास में, इस लिस्ट के अंदर बहुत से एलिमेंट है, लेकिन वो एलिमेंट हमारे पास में शॉर्टेड फॉर्म में नहीं है। कैसे, जैसे मान लेता हूँ ये ट्वेंटी वन हो गया, ये आपके पास में फोर्टी फाइव हो गया। तो इस तरह की कोई लिस्ट है, आप इसको शॉर्ट करना चाहते हैं, अरेंज करना चाहते हैं बढ़ते हुए और डिक्रीजिंग और इंक्रीजिंग ऑर्डर में, तो आप यहाँ पर शॉर्ट का मेथड यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों जब आप लोग शॉर्ट यूज़ करते हैं तो आपके जो भी एलिमेंट सफल होंगे, जो अरेंज होंगे, वो उसी लिस्ट में होंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पर आपको शॉर्ट लिखना है और आपके पास में यहाँ एल को चेक करेंगे हम लोग, तो आपका जो होगा ये बढ़ते हुए क्रम में इंक्रीजिंग ऑर्डर में आपको सारे एलिमेंट को एडजस्ट कर देगा और आपकी ओरिजिनल जो लिस्ट है वो भी चेंज हो जाएगी, ओके। चलिए अब शॉर्ट करते समय हम कई बार इसके अंदर दो पैरामीटर लिखते हैं, एक पैरामीटर होता है की, एक होता है रिवर्स। तो रिवर्स का क्या लॉजिक है, मैं यहाँ पर लिखता हूँ रिवर्स और रिवर्स को मैं कर देता हूँ ट्रू। इसका मतलब है कि मैं इस शॉर्टिंग तो चाहता हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ डिक्रीजिंग ऑर्डर में। आप देखेंगे कि जैसे ही हम लोग रिवर्स को ट्रू कर देते हैं तो आपके पास पूरी जो लिस्ट है शॉर्ट हो जाती है, लेकिन डिक्रीजिंग ऑर्डर में घटते हुए क्रम में। तो आपका देखेंगे आउटपुट आउटपुट के अंदर आपको मिल रहा होगा कि सारी की सारी जो लिस्ट है ये डिक्रीजिंग ऑर्डर में आपके पास में आ गई है। तो इस तरह से आप रिवर्स का भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। ओके, अब मैं आपको यहाँ पर यूज़ करना सिखाऊंगा की का। एक एलिमेंट और हम लोग यूज़ करते हैं शॉर्ट मेथड के अंदर, वो है की। अब की का यूज़ क्या है उसके लिए मैं आपको एक बेटर एग्जांपल यहाँ पर दूंगा ताकि आपको इजीली क्लियर हो जाए। तो दोस्तों सॉर्ट के अंदर हमारे पास में दो और पैरामीटर आते हैं जिसकी हम लोग बात करते हैं, और उसको बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए हम लोग पहले तो क्या करते हैं, यहाँ से इसको रिमूव कर देते हैं, ठीक है। और एक बेटर एग्जांपल के थ्रू मैं आपको समझाता हूँ। तो यहाँ से इसको मैंने एल को रिमूव किया और आपके लिए एक ईजीली वे में समझा सकूँ सारे की पैरामीटर, इसके लिए मैंने यहाँ पर इस तरह की एक लिस्ट ले लेता हूँ। चलिए अब इसको हम लोग करते हैं शॉर्ट। ओके, तो जैसे ही शॉर्ट करेंगे तो ये हमारे पास में कैपिटल से स्मॉल की तरफ बढ़ना शुरू हो जाएगा। बहुत ज़्यादा कचरा हो गया है तो इसको मैं थोड़ा सा क्लीन कर देता हूँ, इसको दोबारा रन करते हैं हम लोग, ठीक है, ताकि आपको वो यहाँ से दिखाई दे जो कि है। तो दोस्तों आप देख रहे होंगे कि आप जानते हैं कि कैपिटल ए का जो कोड होता है वो होता है 65 और स्मॉल ए का होता है 97। इसी वजह से ये असेंडिंग ऑर्डर में कुछ इस तरह का आपको आंसर मिलता है कि भाई कैपिटल वाले पहले आपको मिलेंगे, देन कैपिटल वाले जिसमें एक दो कैपिटल वो आपको मिल रहे हैं, और देन स्मॉल वाले सबसे लास्ट में आपको यहाँ पर मिलते हैं। आप चाहते हो कि आपके अकॉर्डिंग यहाँ पर शॉर्ट हो, आप चाहते हो कि सर पहले लोअर वाले मिले देन अपर वाले मिले, उस केस में हमें यहाँ पर की नाम का एक और पैरामीटर होता है जिसका हम लोग यूज़ कर सकते हैं, और यहाँ लिखेंगे S T R dot lower. Okay, तो ये आपको लोअर के अकॉर्डिंग आपको ये अरेंज कर देगा। तो आप देख पा रहे होंगे कि इस बार लोअर वाले फर्स्ट आ रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप अपने किसी भी शॉर्ट को कस्टमाइज कर सकते हैं यहाँ से, और साथ ही साथ अगर आप चाहें तो इसको रिवर्स भी कर सकते हैं, रिवर्स, और आप यहाँ पर रिवर्स टू लिखेंगे तो ये आपका डिक्रीजिंग ऑर्डर में आना शुरू हो जाएगा। तो आई होप आपको ये जो शॉर्ट मेथड है ये आपको किस तरह से वर्क करता है, इसमें क्या पैरामीटर हम लोग यूज़ करते हैं वो आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों शॉर्ट की सबसे बड़ी कमी ये होती है कि शॉर्ट ओरिजिनल जो हमारा लिस्ट होती है उसको वो चेंज कर देता है। ओके, तो हम लोग नहीं चाहेंगे कि भी हमारा ओरिजिनल चेंज हो। चलिए हमारा ऑन चल रहा है अभी तक। तो हम चाहते हैं कि हमारे पास में शॉर्टेड आंसर तो मिले लेकिन ओरिजिनल लिस्ट जो है हमारी वो चेंज ना हो, ठीक है। तो उस केस में हम लोग इनबिल्ट फंक्शन जो होता है शॉर्टेड उसका यूज़ करेंगे। कैसे करते हैं दोस्तों, आ, इसके लिए मैं आपको सिंपली एक लिस्ट बना के दिखाता हूँ। जैसे एल मैंने ले लिया यहाँ पर, और मैंने यहाँ पर रैंडमली कोई भी दो नंबर ले लिए यहाँ पर इस तरह से। चलिए अब मैं चाहता हूँ कि मेरी ओरिजिनल लिस्ट डिस्टर्ब ना हो और मेरे पास में शॉर्टेड आंसर भी मिल जाए। उस केस में हम लोग शॉर्टेड नाम के मेथड का यूज़ करते हैं, जहां हम लोग सप्लाई करेंगे एल को, कि भाई एल को हमें शॉर्टेड करना है और इसके बाद में आप चाहें तो इसका जो रिजल्ट आपको एक नया लिस्ट मिल जाएगी जिसको आपने L2 में कैप्चर किया है। सपोज करो तो आप चाहें तो L2 को देख लें और साथ ही साथ मैं आपका ओरिजिनल वाला भी प्रिंट कर रहा हूं ताकि आपको पता चल जाए कि ओरिजिनल में किसी भी तरह के चेंजेस नहीं हुए। तो आप देख रहे हैं कि L2 जो कि शॉर्टेड होकर आपको आंसर मिल रहा है और वहीं आप लोग देख पा रहे होंगे कि आपके पास में ये जो ओरिजिनल वाला है वो अभी तक चेंज नहीं हुआ है। तो अगर आपको ओरिजिनल वाला चेंज नहीं करना है तो आप शॉर्टेड का काम ले सकते हैं। आप चाहे तो इसके अंदर भी रिवर्स और की वाला कॉन्सेप्ट अप्लाई कर सकते हैं। तो रिवर्स में यहाँ पर कर देता हूँ ट्रू, तो ये मेरा डिक्रीजिंग ऑर्डर में आना शुरू कर देगा और चाहे तो आप यहाँ पर की भी सप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरह से दोनों ही मेथड एप्लीकेबल है। जब आप अपनी ओरिजिनल लिस्ट को चेंज करना चाहते हैं तो आप एल डॉट शॉर्ट का यूज़ करें, और आप चाहते हैं कि आपकी ओरिजिनल लिस्ट चेंज ना हो तो उस केस में शॉर्टेड इनबिल्ट मेथड का आपको यूज़ करना चाहिए ताकि आपके ओरिजिनल लिस्ट पर कोई भी इफेक्ट नहीं आएगा और आपको एक शॉर्टेड लिस्ट भी मिल जाएगी। तो I hope sorted को लेकर आपको कोई भी डाउट अब नहीं रहा होगा। चलते हैं हमारे नेक्स्ट की तरफ और हम लोग यहाँ बात करते हैं रिवर्स। अगेन दोस्तों शॉर्टेड जो है ये हमारा असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करता है, जबकि रिवर्स जो भी ऑर्डर गिवन है लिस्ट का उसको रिवर्स कर देगा। चलिए प्रोग्राम के थ्रू हम लोग इसको देखते हैं कैसे होता है ये काम। तो यहाँ पर हम आएंगे और मान लेते हैं कि मेरे पास में कुछ इस तरह का मिक्स्ड एक दे रखा है लिस्ट। ओके, मैं इसको रिवर्स करना चाहता हूँ तो आप इसको इजीली रिवर्स कर सकते हैं। कैसे करेंगे, आपको लिखना है L dot reverse. Okay, reverse method का यूज़ करेंगे तो आपका ये एल को क्या कर देगा, रिवर्स कर देगा दोस्तों। तो देख सकते हैं कि पूरा का पूरा रिवर्स हो गया, लेकिन ये अभी भी शॉर्टेड नहीं है, ना तो ये असेंडिंग ऑर्डर में है ना ये डिसेंडिंग ऑर्डर में है। आपने जिस ऑर्डर में आपने लिस्ट को क्रिएट किया है उसका ये रिवर्स फॉर्म आपको दे देता है। तो दोस्तों रिवर्स वाला काम हम लोग इस तरह से भी कर सकते हैं और चाहें तो हम लोग स्लाइसिंग के थ्रू भी रिवर्स कर सकते हैं। कैसे करते हैं स्लाइसिंग के थ्रू? मान लेता हूँ मेरे पास में एल टू एक नया रेफरेंस है, तो वहाँ पर मैंने एल के बारे में पूरा बता दिया है कि एल जो है इसकी हम लोग स्लाइसिंग कर रहे हैं। और स्लाइसिंग के समय मैं इसका जो स्टेप्स होते हैं, अगर आपको याद होगा मैंने स्लाइसिंग में स्टेप्स बताए थे, स्टेप्स को आप इस तरह से दे दीजिएगा और यहाँ पर एल टू को प्रिंट कर दीजिएगा, तो आपका पूरा का पूरा ये रिवर्स ऑर्डर में आ जाएगा। तो आप देख रहे हैं कि आपको वापस रिवर्स ऑर्डर मिल रहा है और इस बार मैंने रिवर्स मेथड काम में नहीं लिया है, मैंने यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ स्लाइसिंग का काम में लिया है। तो स्लाइसिंग के थ्रू भी आप लोग अपने एलिमेंट को या फिर आप अपनी लिस्ट को क्या कर सकते हैं, रिवर्स ऑर्डर में लिख सकते हैं। तो काफ़ी कम लोग जानते हैं कि स्लाइसिंग के थ्रू कैसे रिवर्स करते हैं, तो आपको मैं बता देता हूं कि यहाँ से इसका मतलब होता है स्टार्टिंग से लेकर एंड, इसका मतलब सारे एलिमेंट आपको काम करने हैं और आपको नेगेटिव चलना है। नेगेटिव मतलब आपके जो स्टेप्स है वो रिवर्स में चलेंगे। इस केस में क्या हो जाएगा, पूरी की पूरी जो लिस्ट है वो रिवर्स लिस्ट हो जाएगी। ओके, तो साथ ही साथ अगर मैं इसका आंसर देखना चाहूँ कि भाई ओरिजिनल लिस्ट मेरी चेंज हुई कि नहीं हुई है, आप वहाँ पर वो भी चेक कर सकते हैं कि भाई ओरिजिनल लिस्ट चेंज है कि नहीं है। तो ओरिजिनल लिस्ट में कोई भी फर्क नहीं आता, ये आपकी ओरिजिनल लिस्ट है। तो रिवर्स जब हम लोग मेथड यूज़ करते हैं तो आपकी ओरिजिनल लिस्ट चेंज हो जाती है और जबकि हम लोग इसके थ्रू करते हैं तो आपकी ओरिजिनल लिस्ट चेंज नहीं होती। ये इसका एडवांटेज है और इसके अकॉर्डिंग आप लोग तय करेंगे कि आपको रिवर्स मेथड के थ्रू आपकी लिस्ट को रिवर्स करना है या फिर स्लाइसिंग के थ्रू आपको रिवर्स करना है, ताकि ओरिजिनल लिस्ट पर कोई इफेक्ट ना आए। ओके दोस्तों, तो रिवर्स ज़्यादा कोई कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, आप रिवर्स इजीली कर सकते हैं। अब चले बात कर लेते हैं कॉपी की। कॉपी थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, यहाँ पर हम लोग काफ़ी जब लोग काम करते हैं कॉपी को लेकर तो वो थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं कि कॉपी किस तरह से हो किस तरह से नहीं हो। यहाँ पर डीप और शैलो कॉपी का कॉन्सेप्ट चलता है। क्या है ये डीप और शैलो कॉपी, उसकी हम लोग बात करेंगे। तो यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर सबसे पहले मान लेते हैं कि हमारे पास लिस्ट एल दे रखी है और आप इसको एल टू में कॉपी करना चाहते हैं। तो जनरली अगर हम लोग ऐसे लिखें L two equal to L, तो दोस्तों होगा क्या, ये दोनों के दोनों, ये इंटरनली मैं आपको डायग्राम के थ्रू समझाता हूँ कि डायग्राम ये हमारा किस तरह से बनेगा। यहाँ पर जाएंगे हम लोग बात करते हैं। तो मान लीजिए आपने कोई इस तरह से लिस्ट बनाई है वन टू थ्री, ठीक है। तो मेमोरी में क्या होगा कि आपके पास में वन टू और थ्री इस तरह से होंगे और एल जो है वो उसको रेफर कर रहा होगा। फिर अगर आपने लिखा है L two equal to L, इसका मतलब ये हुआ कि एल जिसको रेफर कर रहा है एल टू भी उसी को रेफर करेगा। मतलब आपके पास कॉपी नहीं बनी है, आप सेम कॉपी को दो नाम से रेफर कर रहे हैं। चलिए मैं इसको प्रूफ करके दिखाता हूँ आपको कि ये वाकई में ऐसा हो रहा है। चलते हैं और उसको थोड़ा दिन के लिए <clears throat> इसको कुछ टाइम के लिए बंद करते हैं, ठीक है। अगर आपको लगता है कि यहाँ पर कॉपी बनी है तो दोस्तों मैं कहूँगा यहाँ पर कॉपी नहीं बनी है, दोनों एक ही को ही पॉइंट कर रहे हैं। इसका मतलब अगर मैं एल में कुछ चेंजेस करता हूँ, मैं अपेंड करता हूँ एल के अंदर एक नया एलिमेंट, सपोज करो मैंने ऐड किया है हंड्रेड, तो आप एल टू देखेंगे तो एल टू के अंदर भी हंड्रेड ऐड होकर दिखाई देगा। आप देखिएगा एल टू मैंने प्रिंट किया है, एल टू के अंदर हंड्रेड है, जबकि मैंने ऐड किसमें किया था, एल में किया था। तो इस तरह से आप काम नहीं कर सकते। अगर आपको शैलो कॉपी चाहिए, मतलब आपको ओरिजिनली एक कॉपी बनानी है इस तरह से, ठीक, आप चाहते हो कि सर ऐसा ना हो, ऐसा होने के बजाय हमारे पास में कुछ ऐसा हो जाए कि आप यहाँ पर कोई ऐसा कुछ लिखें कि यहाँ पर ये फिर वन टू थ्री एक कॉपी बन जाए और इसको एल टू नाम मिल जाए। तो वो काम करने के लिए हम लोग लिखते हैं एल डॉट कॉपी और ये आपको एक कॉपी रिटर्न करेगा जिसको मैं एल टू में कैप्चर करूँगा। अगर आप ऐसा काम करेंगे तब आपके पास में ये डायग्राम बनता है। और इस केस में अगर आपने यहाँ पर कुछ ऐड किया है वो एडिशन यहाँ पर नहीं होगा क्योंकि एक्चुअल में ये दो कॉपी है, ठीक है। इसको हम लोग कहते हैं शैलो कॉपी। चले ये भी मैं प्रूफ करके दिखा देता हूँ आपको कि ये किस तरह से काम करता है। तो यहाँ पर लिखेंगे एल डॉट कॉपी मेथड का यूज़ करेंगे और इसके बाद में मैंने एल में चेंजेस किए, लेकिन एल टू में कोई भी चेंजेस यहाँ पर नहीं मिलेंगे। तो देखिए एल टू वैसे का वैसा है, जबकि एल वन हमने चेंज कर दिया। आप चाहें तो एल को मैं प्रिंट करा कर दिखा देता हूँ जो ओरिजिनल हमारा लिस्ट थी।
उसमें हमने चेंजेस किए हैं तो उसका इफेक्ट एल टू में नहीं आ रहे, ये देखिएगा आप। ओके, तो यहाँ पर शैलो कॉपी का कॉन्सेप्ट आता है। अब यही काम हम लोग स्लाइसिंग के थ्रू भी कर सकते हैं। कैसे करते हैं स्लाइसिंग के थ्रू, चलिए स्लाइसिंग के थ्रू करके देख लेते हैं ये काम किस तरह से होता है। स्लाइसिंग के अंदर हम लोग यहाँ पर मेंशन कर देंगे कि भाई हमें पूरा का पूरा ये काम करना है इस तरह से। तो स्लाइसिंग के अंदर जब कभी भी हम लोग इंडेक्सेस छोड़ देते हैं स्टार्टिंग और एंड, तो इसका मतलब है कंप्लीट लिस्ट की बात हो रही है, ठीक है। इस तरह से जब काम करते हैं तभी भी हमारे पास कॉपी का कॉन्सेप्ट बनता है और इस केस में हमारे पास में कॉपी बन गई है। अब आपको लगता है कि सर ये कहीं शैलो या डीप कॉपी तो नहीं है, तो इस केस में आपको क्या कीजिए, यहाँ आप एल में कुछ ऐड करके देख लीजिए, आपको खुद ब खुद आइडिया मिल जाएगा। मैं जीरो ऐड कर रहा हूँ यहाँ पर, तो आप देख पा रहे होंगे कि भाई एल जो है वो एल टू से अलग है या नहीं है। तो आप देख रहे हैं ये दोनों अलग अलग चीज़ है। तो यहाँ पर भी शैलो कॉपी बन रही है, आप इसको स्लाइसिंग के थ्रू भी बना सकते हैं और आप इसको किसके थ्रू बना सकते हैं, कॉपी मेथड के थ्रू भी इसको आप बना सकते हैं इजीली। तो आई होप आपको कॉपी करना समझ में आया होगा। और कई बार जब आप लोग केवल इतना लिखते हैं, इसको थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा दोस्तों, इस तरह से कॉपी नहीं बनती। इसका मतलब है एल और एल टू दोनों एक ही लिस्ट को रेफर कर रहे हैं, कॉपी नहीं बनी है। ओके, बस आपको इतना सा ध्यान रखना है और आपका का काम इजीली हो जाएगा। चलिए चलिए दोस्तों, अब हम लोग कुछ बात कर लेते हैं कुछ और फंक्शंस की, ठीक है। तो यहाँ पर चलते हैं हम लोग अपने स्लाइड पर और यहाँ बात करेंगे क्लियर मेथड की, कि क्लियर मेथड क्या करता है कि हमारी पूरी लिस्ट को क्लियर कर देता है, ठीक है। लिस्ट के अंदर सारे एलिमेंट को ये रिमूव कर देता है। चल के देखते हैं कैसे करता है ये काम। तो यहाँ के लिए आएंगे और इसको मैं थोड़े टाइम के लिए हटा देता हूँ यहाँ से। चलिए यहाँ से हम लोग एडिशनल कोड को हटा देते हैं, यहाँ से ये भी हटा दिया। चलिए ये आपकी लिस्ट बन गई और आप लिखेंगे एल डॉट क्लियर, तो ये आपका पूरी की पूरी लिस्ट को क्या कर देगा, क्लियर कर देगा। आप आउटपुट देख रहे होंगे कि आपको एक एम्प्टी लिस्ट मिल जाएगी। तो दोस्तों हम लोग क्लियर मेथड के थ्रू आराम से अपनी लिस्ट को क्लियर कर लेंगे, सारे एलिमेंट को हटा देंगे और हमारी लिस्ट जो है वो क्या हो जाएगी, आ, आ, ये हो जाएगी हमारे पास में एम्प्टी। ओके, याद रखिएगा ये हटेगी नहीं, लिस्ट लिस्ट नहीं हटेगी। और लिस्ट को हटाना तो हमें डेल का यूज़ करना पड़ता है, डिलीट का यूज़ करना पड़ता है। और यही काम मैं वापस चाहूँ तो उससे भी कर सकता हूँ, किससे, स्लाइसिंग से। तो इसके लिए हम लोग लिखेंगे डेल और यहाँ पर अगर एल लिखेंगे तो ये पूरा एल को ही हटा देगा, बट हमें लिस्ट में सारे एलिमेंट हटाने हैं लेकिन लिस्ट बनी रहनी चाहिए। इसके लिए हम लोग यहाँ पर पूरी की पूरी इंडेक्सिंग दे देंगे। इस तरह से भी हम लोग अपनी लिस्ट को क्लियर कर सकते हैं। अगर आपने दोस्तों ऐसा लिखा है तो इस तरह से आप पूरी लिस्ट को हटा देंगे और जब दोबारा इसको प्रिंट करने की कोशिश करेंगे तो ये आपको दे देगा एरर, वो कहेगा भैया लिस्ट तो है ही नहीं, डिलीट हो गई, यस नो। और साथ ही साथ अगर आपको कोई पर्टिकुलर एलिमेंट को डिलीट करना है तो आप यहाँ पर उस पर्टिकुलर एलिमेंट क्या इंडेक्स या इसका सब्सक्रिप्शन लिख सकते हैं। जैसे कि मैं लिखता हूँ वन, तो ये जो वन वाला इलेवन है ये हट जाएगा और आपके पास में रिमेनिंग एलिमेंट आ जाएंगे।
तो इस तरह से हम लोग क्लियर मेथड का यूज़ कर सकते हैं और चाहे तो स्लाइसिंग का यूज़ भी कर सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट मेथड की तरफ बढ़ते हैं। हम लोग बात करेंगे पॉप की। तो पॉप क्या करता है, किसी भी स्पेसिफिक लोकेशन से एलिमेंट को हटा सकता है और बैक से भी एलिमेंट को हटा सकता है। कैसे, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ ये पूरा प्रोग्राम बनाकर। यहाँ मैं लिखूंगा पॉप, एल डॉट पॉप इतना लिखूंगा तो ये हमारा क्या करेगा, ये जो हमारी लिस्ट होगी उसमें से जो एंड एलिमेंट है उसको ये रिमूव कर देगा। तो आप देख रहे हैं कि थर्टीन जो एलिमेंट है वो हमारा यहाँ पर क्या हो चुका है, रिमूव हो चुका है। हाँ, आप अगर आप किसी स्पेसिफिक एलिमेंट को रिमूव करना चाहते हैं तो आप उसका इंडेक्स यहाँ पर दे सकते हैं। जैसे कि मैंने इंडेक्स दिया, सपोज करें कि इंडेक्स दिया यहाँ पर मैंने टू, टू बोले तो वन फोर्टी थ्री यहाँ से रिमूव हो जाएगा। पॉप की खास बात यह है दोस्तों कि जब पॉप किसी भी एलिमेंट को रिमूव करता है, हटाता है, तो उसको वापस भी वो रिटर्न करता है। तो आप चाहे तो उस एलिमेंट को आई में कैप्चर कर सकते हैं और साथ साथ उस आई को भी चेक कर सकते हैं कि कौन सा एलिमेंट आपका हटाया गया है। तो मैं यहाँ लिखूंगा प्रिंट और यहाँ लिख दूंगा आई। तो यहाँ से ये बता देगा कि 143 डिलीट हुआ है और आपकी रिमेनिंग लिस्ट भी आपको मिल चुकी है। तो इस तरह से पॉप वर्क करता है इजीली। तो पॉप आप किसी भी एलिमेंट को रिमूव कर कर वापस आपको वो वैल्यू रिटर्न भी करता है, इसका आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। नाउ अब आप आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं लास्ट हमारे मेथड की, जिसका नाम है रिमूव। ओके, तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, रिमूव मेथड का यूज़ कर कर आप किसी भी एलिमेंट को रिमूव कर सकते हैं, लेकिन वो फर्स्ट अकरेंस ही रिमूव होगी। कैसे, जैसे कि मैंने लिखा है यहाँ पर, यहाँ पर ये कुछ रिटर्न नहीं करता तो उसको हमें हटाना पड़ेगा हमें, और यहाँ लिखेंगे एल डॉट रिमूव रिमूव और हमने लिख दिया सपोज करो ट्वेल्व, तो ये आपका ट्वेल्व को जो है वो रिमूव कर देगा। ओके, अगर ट्वेल्व टू टाइम्स अकर हो रहा है, जैसे मान लीजिए ट्वेल्व यहाँ पर भी अकर हो रहा है, तो ये केवल फर्स्ट वाले को ही रिमूव करेगा, सेकंड वाले को रिमूव नहीं करेगा फ्रेंड्स। तो दोस्तों यही थे हमारे सारे के सारे लिस्ट के मेथड जो कि लिस्ट के साथ एप्लीकेबल है। आप इनका यूज करके कोई भी लिस्ट के प्रॉब्लम को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। आई होप आपको ये सारे मेथड इजीली समझ में आए होंगे। इस वीडियो में इतना ही, जल्दी मैं आपसे दोबारा मिलूंगा और लिस्ट के साथ में कुछ और जो इनबिल्ट मेथड है उनकी हम लोग बात करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।